सभी श्रोताओं को मेरा नमस्कार। स्वागत करता हूं मैं आप सभी का हमारे हिंदी सीरीज के इस webinar में। आज के webinar में हम सीखने वाले हैं Put Options के बारे में।
This webinar and all the information contained herein is for educational purposes only and should not be construed as trading or investment advice. Streak AI Technologies does not provide any trading or investment advice.
तो आइए इस webinar को शुरू करते हैं और सबसे पहले देख लेते हैं कि कौन से टॉपिक्स हम कवर करने वाले हैं अपने इस webinar में। सबसे पहले एक बहुत ही इजी Example लेके मैं आपको समझाऊंगा कि Put Option किस प्रकार से काम करते हैं। उसके बाद हम Put Option की थियोरी देखेंगे। उसके बाद हम समझेंगे कि Intrinsic Value क्या होता है Put Option का। Put Option के Payoff Diagram को समझेंगे, कुछ Strategy Examples देखेंगे, उन्हें प्रैक्टिकली बनाएंगे Streak प्लेटफॉर्म पे। सो दो स्ट्रैटेजीज हम डेवलप, डेवलप करने वाले हैं आज अपने इस webinar में और उन्हें पास डेटा पे चेक भी करेंगे कि उनका परफॉर्मेंस कैसा था। Scanner Example देखेंगे, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखेंगे अंत में और इस webinar को कंक्लूड किया जाएगा। सो, आइए इस Example के थ्रू मैं आपको समझाता हूं कि Put Option एग्जैक्टली कैसे काम करता है। यह है मिस्टर जेकब। मिस्टर जेकब ने रिसेंटली एक फैक्ट्री सेटअप की है। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं, एक फैक्ट्री सेटअप करना बहुत ही बड़ा एक्सपेंस होता है, राइट। अब फैक्ट्री में एक रिस्क भी होता है कि अगर कुछ एक्सीडेंट हो गया तो मेरा बहुत बड़ा लॉस हो सकता है। तो इस रिस्क को ट्रांसफर करने के लिए जो फैक्ट्री ओनर्स हैं वो अपने फैक्ट्री को इंश्योर करते हैं इंश्योरेंस बाय करके, ठीक है। सो मिस्टर जेकब ने भी सेम किया, उन्होंने एक इंश्योरेंस बाय किया। यहां पे मैंने इंश्योरेंस के टर्म्स लिखे हुए हैं, बहुत ही सिंप्लीफाइड इंश्योरेंस मैंने आपको बनाया हुआ है यहाँ पे जस्ट चीजें समझाने के लिए। एक्चुअली में इतनी सिंप्लीफाइड नहीं होती हैं चीजें। सो, uh, इस इंश्योरेंस के uh, हिसाब से मिस्टर जेकब को इंश्योरेंस कंपनी को फाइव लाख रुपीस पे करना है प्रीमियम ईयरली, हर साल पांच लाख रुपए पे करने हैं। पूरी फैक्ट्री जो है वो इंश्योर्ड है। इंश्योरेंस कंपनी जो है वो कंपनसेशन पे करेगी ट्वेंटी लाख रुपीस पर मशीनरी अगर मशीनरी डैमेज होती है तो। इन केस पूरी फैक्ट्री डैमेज हो जाती है तो पूरा फैक्ट्री से के डैमेज होने के कारण कितना लॉस होता है वो पूरा लॉस इंश्योरेंस कंपनी पे करेगी। तो इस इंश्योरेंस से क्या हो रहा है, मिस्टर जेकब जो अपना रिस्क है वो ट्रांसफर कर रहे हैं इंश्योरेंस कंपनी को, और इस रिस्क को लेने के लिए इंश्योरेंस कंपनी उनसे कुछ प्रीमियम अमाउंट चार्ज कर रही है। अगर नुकसान होता है तो इंश्योरेंस कंपनी को क्लेम देना पड़ेगा, मिस्टर जेकब को पैसे देने पड़ेंगे। अगर नुकसान नहीं होता है तो फैक्ट्री एज it is रहती है, चलती रहती है अच्छे से, तो ये फाइव लाख रुपीस जो है वो प्रीमियम जो है वो इंश्योरेंस कंपनी का पूरा प्रॉफिट हो जाएगा।
मान लीजिए कि नेक्स्ट थ्री मंथ्स में एक मशीन जो है फायर के कारण डैमेज हो जाती है, तो उस मशीन की वैल्यू जो है जीरो हो गई अब, बिकॉज वो पूरा खत्म हो गया है, मशीन डैमेज हो गया है, ठीक है। तो इंश्योरेंस कंपनी को ट्वेंटी लाख रुपीस पे करने होंगे मिस्टर जेकब को। तो इस केस में हम क्या ऐसा कह सकते हैं कि डैमेज होने के बाद, यानी कि मशीनरी की वैल्यू नीचे जाने के बाद मिस्टर जेकब ने डिसाइड किया कि वो मशीनरी मैं इंश्योरेंस कंपनी को बेच देता हूं, बिकॉज इंश्योरेंस मनी पूरा पैसा पे कर रही है मिस्टर जेकब को कॉन्ट्रैक्ट के हिसाब से मशीनरी का, जब मशीनरी जीरो वैल्यू हो गई तब, मशीनरी जब खत्म हो गई तब, राइट। सो यहां पे मिस्टर जेकब को इंश्योरेंस के पैसे मिल रहे हैं। अगर पूरी फैक्ट्री ही डैमेज हो जाती है तो पूरी फैक्ट्री का डैमेज का जो भी पैसा है वो इंश्योरेंस कंपनी यहां पे पे करेगी मिस्टर जेकब को। तो ये जो इंश्योरेंस है वो एक Put Option का एग्जाम्पल हो गया, ठीक है। अगर यहां पे बायर कौन है ऑप्शन का, यहां पे Put Option के बायर हो गए मिस्टर जेकब और Put Option के सेलर हो गए यहां पे फैक्ट ये जो इंश्योरेंस कंपनी है वो, ठीक है। सो सेलर को यहां पे जो है प्रीमियम मिला है फाइव लाख रुपीस और बायर ने जो है यहां पे प्रीमियम पे किया हुआ है that is five lakh rupees. अगर फैक्ट्री की वैल्यू नीचे जाती है तो जेकब, मिस्टर जेकब को पैसे मिलेंगे ऑप्शन सेलर से, यानी कि इंश्योरेंस सेलर से, राइट। सो Put Option भी इसी प्रकार से काम करता है। Put Option आप कब बाय करते हैं? जब आप आ, सोचते हैं कि स्टॉक या फिर इंडेक्स जो है फ्यूचर में जाके उसकी वैल्यू कम होने वाली है, तब हम बाय करते हैं Put Option. सेम वे यहाँ पे मिस्टर जेकब की फैक्ट्री की वैल्यू अगर कम हो रही है डैमेज के कारण, फायर के कारण, एक्सीडेंट के कारण, तो इस केस में इंश्योरेंस कंपनी उनको पैसे पे करेगी। अगर फैक्ट्री की वैल्यू ऊपर जाती है, ऊपर रहती है, तो उस केस में इंश्योरेंस कंपनी अपना प्रीमियम जो है वो रख के अपना प्रॉफिट बनाएगी, ठीक है। सो ये एक बहुत ही सिंप्लीफाइड एग्जाम्पल है। आगे चल के थियोरी समझते हैं और इस थियोरी को लिंक करेंगे हम इस स्टोरी से। सो, एक अग्रीमेंट बायर और सेलर के बीच में to sell a specific stock at a specific price until a specified expiration date is known as a put option, ठीक है। एक Put Option कॉन्ट्रैक्ट होता है जिसमें बायर को एक राइट होता है but not the obligation to sell the underlying asset at a certain price. Strike price पे सेल करने का एक राइट होता है बायर को ऑन और बिफोर अ स्पेसिफिक डेट, जिसे हम एक्सपायरी डेट कहते हैं। सो, इस केस में क्या हो रहा है, मिस्टर जेकब ने Put Option या फिर इंश्योरेंस को खरीदा हुआ है तो उनके पास एक राइट है, अगर वो चाहें तो बेच सकते हैं। किस प्रकार से बेच सकते हैं? बेसिकली अगर पूरी फैक्ट्री ही डैमेज हो जाती है, खत्म हो जाती है फैक्ट्री, तो मिस्टर जेकब क्या करेंगे, एक तरह से मिस्टर जेकब फैक्ट्री बेच रहे हैं ना इंश्योरेंस कंपनी को, बिकॉज इंश्योरेंस कंपनी को पूरा पैसा फैक्ट्री का पे करना होगा मिस्टर जेकब को, ठीक है। सो इस केस में प्रीमियम क्या हुआ, प्रीमियम ऑप्शन बायर जो होता है प्रीमियम पे करता है और सेलर जो है प्रीमियम रिसीव करता है। सो, इस केस में मिस्टर जेकब ने पांच लाख रुपए दिए जो कि प्रीमियम है। वो प्रीमियम कौन रिसीव कर रहा है? इंश्योरेंस कंपनी, जिसने इंश्योरेंस सेल किया हुआ है, ठीक है। एक्सपायरी क्या है? एक्सपायरेशन डेट वो हो गया वन ईयर फ्रॉम नाउ। हर ईयर इनको प्रीमियम पे करना है, राइट। ये जो कॉन्ट्रैक्ट है, इंश्योरेंस है, एक ही साल के लिए वैलिड है। और स्ट्राइक प्राइस क्या हो गया? यहाँ पे हम कह सकते हैं कि ये जो 20 लाख रुपीस जो पर मशीनरी यहाँ पे डिसाइड हुई है वो स्ट्राइक प्राइस हो गई है। So the seller of the put option has to oblige and buy the share at the uh, strike price if the buyer of the put option decides to exercise the contract. Exercise contract का क्या मतलब हुआ? यहाँ पे अगर इंश्योरेंस क्लेम करना चाहे मिस्टर जेकब तो इंश्योरर को पैसे देने पड़ेंगे अगर uh, सही में वहां पे एक्सीडेंट के कारण डैमेज हुए हैं तो, राइट। सो आई होप इस चीज को आप समझ चुके हैं। अगर आपको कोई भी डाउट है कमेंट्स में लिख के बताइए या फिर मेरे ईमेल आईडी support at the rate streak dot tech पे भी आप लिख के पूछ सकते हैं। So intrinsic value of put option. Intrinsic value क्या होता है? एक ऑप्शन का प्रीमियम जो है वो इंट्रिंसिक और एक्सट्रिंसिक दोनों वैल्यू से बना हुआ होता है। Intrinsic वैल्यू आपको बताता है कि करंट मार्केट प्राइस और स्ट्राइक प्राइस आपने चूज किया हुआ है उसके रिलेशनशिप से आपका Intrinsic वैल्यू कैलकुलेट होता है। कैसे कैलकुलेट होता है उसका फॉर्मूला मैं बताऊंगा। एक्सट्रिंसिक वैल्यू क्या होता है? Time to expiration, implied volatility, dividends, interest rate, risk, ये सब मिलके एक्सट्रिंसिक वैल्यू बनता है। एक एग्जांपल मैं आपको दिखा देता हूं, टाइम टू एक्सपायरेशन। सो यहां पे ये जो इंश्योरेंस है वो एक साल के लिए वैलिड है, राइट। मान लीजिए कि एक साल के लिए नहीं बट मिस्टर जेकब दो साल के लिए इंश्योरेंस लेना चाहते हैं, तो इस केस में क्या आपको लगता है कि पांच लाख ही रुपए रहेगा प्रीमियम? बढ़ जाएगा, राइट, because दो साल में एक्सीडेंट होने के चांसेस ज्यादा है as compare to one year. So insurance company बोलेगी कि भाई मुझे तो ज्यादा पैसा देने पड़ेंगे आपको, तो उस केस में पांच लाख की जगह हो सकता है प्रीमियम जो है वो नौ लाख हो या फिर दस लाख रुपए हो। सेम वे मान लीजिए गवर्नमेंट ने इसे एक्सीडेंट इस एरिया को फायर प्रोन एरिया या फिर अर्थक्वेक प्रोन जोन डिक्लेयर कर दिया है, तो उस केस में रिस्क बढ़ रहा है, तो रिस्क बढ़ेगा तो इंश्योरेंस कंपनी ज्यादा प्रीमियम मांगेगी मिस्टर जेकब से इंश्योर करने के लिए। तो रिस्क अगर बढ़ता है तो भी इंश्योरेंस का प्रीमियम बढ़ेगा। अगर वोलेटिलिटी, रिस्क कैसे, स्टॉक के टर्म्स में रिस्क क्या होता है? इंप्लाइड वोलेटिलिटी। अगर टाइम टू एक्सपायरी अगर बढ़ेगा तो उस केस में भी आपका प्रीमियम बढ़ता है। ये सारी चीजें एक्सट्रिंसिक वैल्यू होती है। Intrinsic वैल्यू किससे बनता है? Intrinsic वैल्यू अगर यहां पे कंपेयर करने जाएं तो मशीन का प्राइस, फैक्ट्री का प्राइस, ये सब चीजें Intrinsic वैल्यू बनाती हैं। सो Put Option का Intrinsic वैल्यू क्या होता है? Strike price minus price of the underlying asset. जो भी स्ट्राइक प्राइस है minus price of the underlying asset, वो होता है आपका Intrinsic वैल्यू। एक एग्जांपल के थ्रू समझ लेते हैं।
सो, यहाँ पे निफ्टी Put Option का स्ट्राइक 16,000 अगर आपने बाय किया हुआ है और करंट वैल्यू जो निफ्टी की हो जाती है 15,800, तो उस केस में Intrinsic Value कैसे निकालेंगे हम लोग? 16,000 माइनस 15,800 जो कि आता है 200 रुपीज। सो ये Put Option जो है वो इन द मनी है। आपको ये याद रखना है कि अगर Intrinsic Value पॉजिटिव नंबर निकल के आता है तो वो option contract in the money हो जाता है। Same way example, second example हम देखेंगे आगे, uh, और थियोरी पढ़ लेते हैं। If the intrinsic value from the formula comes out to be negative, अगर Intrinsic Value कैलकुलेशन नेगेटिव आती है इस फॉर्मूला को यूज करके, then it simply, uh, it is simply considered as zero. अगर जीरो, नेगेटिव आ जाता है वैल्यू तो उसे हम जीरो मानते हैं। This will happen if the underlying price is higher than the strike price for put options. Put option के केस में ये कब होगा? जब अंडरलाइंग प्राइस जो है वो स्ट्राइक प्राइस से ऊपर है। तो आपको एक चीज याद रखनी है कि ऑप्शंस के Intrinsic Value कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकती है, वो जीरो या फिर जीरो से ज्यादा ही हो सकती है। इसीलिए अगर आंसर जीरो आ जा, जीरो से नीचे नेगेटिव आ जाता है तो उसे हम जीरो मानते हैं कि Intrinsic Value जीरो है। ठीक है, सो सेकेंड Example देख लेते हैं। और निफ्टी स्ट्राइक प्राइस वही है 16,000 रुपीज। करंट निफ्टी की वैल्यू मान लीजिए 16,200 है, तो Intrinsic Value कैसे निकलेगा? 16,000 माइनस 16,200 माइनस 200 रुपीज आ गया। ठीक है, तो इस केस में हम इसको जीरो ही मानेंगे because intrinsic value can not be negative number. If the answer is negative then the intrinsic value is zero. Hence in this case intrinsic value is zero. This put option contract is out of the money. ये put option contract out of the money है। जब भी आंसर यहां पे नेगेटिव नंबर आता है तो उस Put Option को या फिर उस ऑप्शन को हम, आ, उस Put Option को आउट ऑफ द मनी मानते हैं। Put option payoff diagram. So pay off diagram आपको क्या बताता है? पे ऑफ डायग्राम आपको बताता है कि, अ, एक्सपायरी के दिन आपका प्रॉफिट एंड लॉस किस प्रकार से रहेगा। डिफरेंट डिफरेंट, अ, स्ट्राइक प्राइसेस के लिए या फिर डिफरेंट डिफरेंट, अ, एक्सपायरी प्राइसेस के लिए अंडरलाइन के आपका प्रॉफिट एंड लॉस किस प्रकार से रहेगा। सो लॉन्ग पुट का यहाँ पे लेफ्ट साइड में है, शॉर्ट पुट का यहाँ पे राइट साइड में है। एक वाई एक्सिस जो कि ये एक्सिस है वो आपको बताती है प्रॉफिट या लॉस। इस पॉइंट के ऊपर प्रॉफिट है, इस पॉइंट के ऊपर लॉस, नीचे लॉस है। ये लाइन आपको एक्स एक्सिस बताती है अंडरलाइंग एट एक्सपायरी। सो आइए सबसे पहले ये देख लेते हैं। सो Put Option बाय करने के लिए आपको प्रीमियम पे करना रहता है। सो ये जो है आपको प्रीमियम बता रहा है, प्रीमियम पेड।
ये एरो एक्चुअली थोड़ा नीचे बनना चाहिए, आप इसे नीचे कंसिडर करें, यहाँ पे बनना चाहिए। सो आपने ये पे किया हुआ है और ये बी है, बी जो है स्ट्राइक प्राइस है, ये आपका स्ट्राइक प्राइस है। मान लेते हैं स्ट्राइक प्राइस हंड्रेड रुपीज है, ठीक है। प्रीमियम इस हंड्रेड स्ट्राइक का है पांच रुपया, तो आपका ब्रेक इवन क्या बनेगा, hundred minus five rupees, that is ninety five rupees. ये जो आपका ए पॉइंट है वो ब्रेक इवन पॉइंट है, strike minus premium, hundred minus five rupees. Max loss जो है रिस्ट्रिक्टेड होता है to the amount of premium paid. Option buyer जो होता है वो उसका लॉस लिमिटेड होता है प्रीमियम पे, ठीक है, जितना आपने प्रीमियम पे किया हुआ है वही आपका मैक्सिमम लॉस हो सकता है। लॉस कब होगा ऑप्शन Put Option बायर को, अगर स्ट्राइक प्राइस से ऊपर एक्सपायरी होती है। अगर 101, 102, 103 पे एक्सपायर होता है तो उस केस में मैक्सिमम लॉस होता है Put Option बायर को, ठीक है। सेकेंड लाइन यहां पे देख लेते हैं, the loss keeps decreasing as the underlying moves from the strike price to break even. So strike price से ब्रेक इवन तक जाते जाते आपके जो लॉसेस हैं वो कम होते रहते हैं। फाइनली ब्रेक इवन पॉइंट पे आपका लॉसेस जीरो हो जाता है, प्रॉफिट भी जीरो हो जाता है, जीरो लॉस जीरो प्रॉफिट। यहां से अगर और नीचे जाता है स्टॉक तब आपका जो है टोटल ओवरऑल प्रॉफिट होना स्टार्ट होता है, बिकॉज सबसे पहले तो आपको अपना प्रीमियम रिकवर करना पड़ेगा, राइट, पांच रुपया, तो उसमें ही इतना मूवमेंट स्टॉक का लग गया। हंड्रेड से माइनस नाइन्टी फाइव तक तो आपका प्रीमियम ही रिकवर हुआ है, उसके बाद अगर फॉल होता है तब आपका जाके प्रॉफिट होना स्टार्ट होता है। सो Put Option में जो प्रॉफिट पोटेंशियल है वो अनलिमिटेड नहीं होता है बेसिकली, बिकॉज एक स्टॉक जो है जीरो लेवल के नीचे नहीं जा सकता है, जीरो हो सकती है स्टॉक की वैल्यू, नेगेटिव नंबर नहीं होती है, इसीलिए Put Option में जनरली जो प्रॉफिट होता है ओवरऑल प्रॉफिट वो लिमिटेड होता है, बट कॉल ऑप्शन में ऐसा नहीं होता है बिकॉज स्टॉक प्राइस इनफाइनाइट तक राइज कर सकता है थियोरेटिकली, तो उस केस में जो मैक्सिमम प्रॉफिट पोटेंशियल है उसकी कोई लिमिट नहीं होती है। सो आई होप आप समझ चुके हैं लॉन्ग पुट का Payoff Diagram। ये एक्सपायरी पे ही काम करता है, ये uh, आपको याद रखने की uh, मतलब आपको याद रखना चाहिए कि Payoff Diagram आपको बताता है कि एक्सपायरी के दिन ही क्या होगा, उससे पहले नहीं। शॉर्ट पुट, शॉर्ट पुट में क्या होता है, आप शॉर्ट कर रहे हैं अगर Put Option को तो आप प्रीमियम रिसीव करेंगे, ठीक है, वही आपका मैक्सिमम प्रॉफिट हो जाता है। ये आपका बी स्ट्राइक प्राइस है, स्ट्राइक प्राइस के ऊपर अगर स्टॉक रहता है तो आपका मैक्सिमम प्रॉफिट होगा, जो कि आपने प्रीमियम रिसीव किया है वो आप प्रीमियम रख लेंगे। Break even point again same formula, strike minus premium. Max profit is restricted to the amount of premium received. आपने जो प्रीमियम रिसीव किया हुआ है वही आपका मैक्स प्रॉफिट है। The profit keeps decreasing as the underlying moves from the strike price to the break even. Strike price से ब्रेक इवन तक आप जैसे जैसे मूव करते हैं आपका जो प्रॉफिट है वो कम होता रहता है। ब्रेक इवन पे जीरो प्रॉफिट जीरो लॉस, उसके बाद आपका जो लॉसेस है वो इंक्रीज करता रहता है अगर अंडरलाइंग फॉल होता है तो, राइट।
सो अगेन आप इस एग्जाम्पल के थ्रू भी आप इसको समझने की कोशिश कर सकते हैं। इंश्योरेंस कंपनी ने सेल किया हुआ है और उनको प्रीमियम मिला है पांच लाख रुपए। तो अगर इंश्योरेंस कंपनी को मान लीजिए कि पांच लाख रुपए ही पे करने पड़े मिस्टर जेकब को, तो वो ब्रेक इवन पॉइंट हो गया, right, zero profit zero loss. But उससे ज्यादा अगर मशीनरी और ज्यादा डैमेज होती जा रही है तो और ज्यादा ज्यादा लॉस उनको बढ़ता रहेगा, ठीक है। Greeks for put options, put option के ग्रीक्स को देख लेते हैं। डेल्टा जो है Put Option का नेगेटिव होता है। अब आ, साइन क्या बताता है, ये साइंस क्या बताती हैं? बेसिकली ये बताती हैं कि आ, आपका अगर अंडरलाइन या फिर आ, सो डेल्टा नेगेटिव होने का क्या मतलब है, यानी कि अगर स्टॉक प्राइस नीचे जाता है तब आपके पोजीशन में बेनिफिट होता है, अगर स्टॉक प्राइस ऊपर जाता है तो आपको लॉस होता है, ठीक है। सेम वे शॉर्ट पुट का डेल्टा जो है वो पॉजिटिव होता है। पॉजिटिव होने का क्या मतलब है, अगर स्टॉक अंडरलाइंग ऊपर जाता है तब आपका पोजीशन की वैल्यू जो है ऊपर जाती है, आपको प्रॉफिट होता है। अगर नीचे जाता है स्टॉक प्राइस तो आपको लॉस होता है। सो बेसिकली आपको रिलेशनशिप बताता है कि ये डेल्टा जिस चीज से भी रिलेटेड है, अगर वो चीज बढ़ती है तो आपका जो पोजीशन है उसको बेनिफिट होगा या फिर नुकसान होगा, ठीक है। लॉन्ग पुट में अगर स्टॉक ऊपर जाता है तो आपको लॉस होता है, इसीलिए नेगेटिव डेल्टा है। शॉर्ट पुट में अगर स्टॉक ऊपर जाता है तो आपको बेनिफिट होता है, इसलिए पॉजिटिव, यानी कि डायरेक्टली कोरिलेटेड है आपका प्रॉफिट उससे शॉर्ट पुट का। Theta, same way long put का थीटा जो है नेगेटिव होता है, यानी कि अगर टाइम इंक्रीज करता रहता है, आज से अगर कल हो गया टाइम, मतलब आपने फ्राइडे को बाई किया हुआ है, अगर मंडे हो गया तो थीटा डीके के कारण आपकी जो वैल्यू है लॉन्ग पोजीशन की वो कम हो जाएगी, वैल्यू कम हो जाएगी, बट आपकी शॉर्ट पुट की वैल्यू जो है, पोजीशन की वैल्यू वो बढ़ेगी, because short put जो Put Option है उसकी जो प्रीमियम है वो घट चुकी है। अब आपने तो हायर प्रीमियम पे सेल किया होगा फ्राइडे को, अब थीटा डीके के कारण प्रीमियम नीचे आ चुका है। सो थीटा जो है लॉन्ग पुट का नेगेटिव होता है, शॉर्ट पुट का पॉजिटिव होता है। वेगा लॉन्ग पुट का पॉजिटिव होता है, बिकॉज अगर इंप्लाइड वोलेटिलिटी इंक्रीज करती है तो उस केस में क्या होता है, कोई भी ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट की वैल्यू जो है वो इंक्रीज करती है। तो लॉन्ग पुट आपने अगर पुट बाय किया हुआ है तो उसकी वैल्यू इंक्रीज होगी तो आपको बेनिफिट होगा, बट अगर आपने शॉर्ट किया हुआ है तो आपको नुकसान होगा। वेगा आपको बताता है कि इंप्लाइड वोलेटिलिटी के साथ साथ आपका जो Put Option है उसका प्राइस कैसे चेंज होगा। थीटा आपको रिलेशनशिप बताता है टाइम से, डेल्टा आपको रिलेशनशिप बताता है with change in the underlying price, gamma आपको बताता है कि change in the delta value, delta किस प्रकार से चेंज होगा अगर अंडरलाइंग का प्राइस चेंज हो रहा है तो।
सो, अब थियरी तो हमने काफ़ी सारी सीख ली है Put Option के बारे में। I hope आपको काफ़ी चीज़ें समझ आ चुकी हैं Put Option के बारे में। अब कुछ प्रैक्टिकल चीज़ें करके देख लेते हैं, स्ट्रैटेजीज बनाएंगे। अब हम streak प्लेटफॉर्म पे चलेंगे। उसके लिए अगर आप डायरेक्टली कॉपी करना चाहते हैं स्ट्रैटेजी या फिर देखना चाहते हैं स्ट्रैटेजी को, तो यहाँ पे इस लिंक को आप स्कैन कर सकते हैं, स्कैनर को, या फिर इस लिंक को ओपन कर सकते हैं। तो इससे क्या होगा, आप अपने अकाउंट में स्ट्रैटेजी को कॉपी कर पाएंगे, मॉडिफाई कर पाएंगे, देख पाएंगे, इस स्ट्रैटेजी को बैक टेस्ट कर पाएंगे। बट मैं चाहूंगा कि आप streak प्लेटफॉर्म मेरे साथ साथ ओपन करें और इस स्ट्रैटेजी को मेरे साथ बनाएं, ताकि आप सीख पाएं किस प्रकार से स्ट्रैटेजीज एक्चुअली बनाई जाती हैं। अगर आप खुद से बनाएंगे तो आप समझ भी पाएंगे कि स्ट्रैटेजी एक्चुअली में किस प्रकार से काम कर रही है। तो आइए streak प्लेटफॉर्म पे चलते हैं और इस स्ट्रैटेजी को प्रैक्टिकली बना के चेक कर लेते हैं। Streak प्लेटफॉर्म पे जाने के लिए आप इस वेबसाइट को ओपन करेंगे, streak dot tech, S T R E K dot T E C H. उसके बाद आप अपने ब्रोकर का आईडी और पासवर्ड यूज करके लॉग इन कर लेंगे। ठीक है, लॉग इन करने के बाद आप डैशबोर्ड पे आ जाएंगे। डैशबोर्ड पे काफी सारी इंफॉर्मेशन आपको देखने के लिए मिल जाएगी, आपका बैलेंस, पोजीशंस, होल्डिंग्स, आपने कौन सी स्ट्रैटेजीज लाइव रखी है, ये सारी चीजें, ओपन ऑर्डर्स, एग्जीक्यूटेड ऑर्डर्स। आइए हम स्ट्रैटेजी बनाते हैं। उसके लिए हम जाएंगे स्ट्रैटेजीज में, क्लिक करेंगे क्रिएट बटन पे, इसको नाम दे देते हैं। ठीक है, ये एक बेरिश स्ट्रैटेजी है, Put Option बाइंग स्ट्रैटेजी है। क्रिएट पे क्लिक करेंगे। ठीक है, सबसे पहले time candle interval one hour, one hour time frame पे मैं बनाना चाहता हूं स्ट्रैटेजी। कितने लॉट्स मैं ट्रेड करना चाहता हूं, मैं यहां पे फाइव लॉट्स ले लेता हूं। ठीक है, ये एक बेरिश स्ट्रैटेजी है तो मैं यहां पे सेल सिलेक्ट कर लेता हूं। यहां पे ऐड पे क्लिक करेंगे। अब अब हमें स्ट्राइक्स ऐड करने हैं, कौन से स्ट्राइक्स हम ट्रेड करना चाहते हैं। सो बैंक निफ्टी पे हम बनाने वाले हैं strategy. So Nifty bank search करूंगा मैं। ठीक है, निफ्टी बैंक, यहां पे इस आइकन पे हम क्लिक करेंगे। सो, हमें ऐड करना है Put Option, कौन सा, आ, एक तो एट द मनी, इसीलिए मैं यहां पे जीरो रखूंगा। अगर आप जीरो रखते हैं उसका मतलब होता है एट द मनी, माइनस वन मतलब एट द मनी से एक स्ट्राइक नीचे, प्लस वन मतलब एट द मनी से एक स्ट्राइक ऊपर। मैं एट द मनी ट्रेड करना चाहता हूं फिलहाल, तो मैं जीरो रखूंगा। एक्सपायरी टाइप मंथली, करंट एक्सपायरी, और हम इसे बाय करना चाहते हैं तो लॉन्ग। मैं दो और कॉन्ट्रैक्ट्स को ऐड करना चाहता हूं तो ऐड न्यू पे क्लिक करूंगा, अगेन Put Option, एक इन द मनी ऐड कर लेता हूं मैं, लॉन्ग मंथली करंट एक्सपायरी, और एक further in the money monthly current long put option.
राइट। सो सारे हमने ऐड कर लिए हैं। अप्लाई चेंजेस पे क्लिक करेंगे, क्लिक ऑन डन। एक बार मैं देख लेता हूं कि मैंने सारे सही ऐड किए हैं कि नहीं। Put option at the money four long monthly, ठीक है, bank Nifty put option two long monthly, put option zero at the money, ठीक है, सारे सही से ऐड हो चुके हैं। अब यहां पे हम कंडीशन बनाएंगे। सो, सबसे पहले मैं सिंबल फंक्शन का यूज करूंगा, तो आप टाइप करेंगे सिंबल। अब मैं सिंबल का यूज क्यों कर रहा हूं मैं आपको एक बार बता देता हूं। बेसिकली अगर मैंने इंडिकेटर कंडीशन सपोज आरएसआई यहीं पे लगा दी मैंने, आरएसआई या आरएसआई मूविंग एवरेज, तो ये जो इंडिकेटर है इंडेक्स पे चेक नहीं होगा, ये कॉन्ट्रैक्ट्स निफ्टी के जो Put Option कॉन्ट्रैक्ट है उन पे चेक होगा। बट मैं कंडीशन चेक करना चाहता हूं निफ्टी इंडेक्स के ऊपर, तो मैं यहां पे क्या करूंगा, सिंबल फंक्शन डालूंगा निफ्टी बैंक, ठीक है। सो कब हमें बाय करना है, मैं कह दूंगा क्लोज। जब भी निफ्टी बैंक का वन आवर कैंडल क्लोज होता है वो क्रॉस बिलो कर रहा है एलबीबी, तब मैं इसको बाय करना चाहता हूं, ठीक है। एग्जिट कब करना चाहता हूं, आइए एग्जिट कंडीशन बना लेते हैं। सो मैं एग्जिट करना चाहता हूं जब भी close price crosses above signal candle high. So जिस कैंडल पे सिग्नल आया था उसके हाई के ऊपर अगर प्राइस क्लोज कर जाती है किसकी, जो भी ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट है उसकी, तो उस केस में मैं एग्जिट करना चाहता हूं। सो, यहां पे आ, मैं जो है एग्जिट कंडीशन में stop loss और टारगेट नहीं चाहता, तो हम यहां पे क्या करेंगे, stop loss और टारगेट की जगह यहां पे एक बड़ा नंबर प्रोवाइड कर देंगे। उससे क्या होगा, यहां पे मैं एब्सोल्यूट्स यूज कर लेता हूं और एक बड़ा नंबर प्रोवाइड कर देता हूं। तो इससे क्या होगा, मेरा जो एग्जिट होगा वो stop loss और टारगेट के कारण नहीं होगा, बट मैंने जो एग्जिट कंडीशन यहां पे डाली है उसके कारण ही होगा। सो एंट्री कंडीशन में मैंने डाला है जब भी बैंक निफ्टी का close price lower Bollinger band के नीचे क्रॉस करता है तब मैं Put Option को बाय करना चाहता हूं, यानी कि ट्रेंड नेगेटिव हो रहा है और वोलेटिलिटी जो है वो एक्सपैंड हो रही है, बढ़ रही है, ठीक है। तो वोलेटिलिटी जब एक्सपैंड होती है, बढ़ती है, तो ऑप्शन बायर को बेनिफिट होता है। तो दोनों चीजें हमने एक ही कंडीशन में यहां पे प्रोवाइड कर दी हैं। सो आई होप इस चीज को आप समझ चुके हैं। बैक टेस्ट पैरामीटर्स यहां पे क्लिक करके आप यहां पे इसको एमआईएस रहने देंगे और चार्ट टाइप को यहां पे हम हेकनाशी सिलेक्ट कर लेंगे। बाकी सारी चीजें यहां पे सेम रहेंगी।
ठीक है, सेव चेंजेस पे मैं क्लिक करूंगा और फाइनली इस स्ट्रैटेजी को हम रन कर लेंगे। रन करने के लिए हम save and back test button पे क्लिक करेंगे। स्ट्रैटेजी हमारी रन होने लगी है। कुछ ही समय में हमें यहाँ पे रिजल्ट भी देखने के लिए मिल जाएगा कि अगर इस स्ट्रैटेजी को हमने इस टाइम पीरियड में, यहाँ पे जो टाइम पीरियड मेंशन किया हो गया है थर्टीएथ जुलाई 2021 से लेकर के 29 जुलाई 2022 तक, यानी कि लास्ट वन ईयर पीरियड में अगर मैंने इस स्ट्रैटेजी को यूज किया हुआ था तो बेनिफिट होता तो कितना बेनिफिट होता, अगर लॉस होता तो कितना लॉस होता, विन टू लॉस रेशियो क्या होता मेरा, कहां कहां ट्रेडिंग एग्जैक्टली हुई है, सारी चीजें, बहुत सारी इंफॉर्मेशन हमें यहाँ पे देखने के लिए मिल जाती है। सो, यहाँ पे फर्स्ट रिजल्ट यहाँ पे आ गया है एक स्ट्राइक का जो कि फर्दर इन द मनी था, उसमें one lakh sixty four thousand, one lakh fifty eight thousand यहाँ पे ये सेकेंड स्ट्राइक पे, और एट द मनी स्ट्राइक जो है हमारा उस पे हमारा रिजल्ट आने के लिए uh, यहाँ पे एट द मनी स्ट्राइक पे वन लाख नाइनटीन थाउजेंड। सो जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे एक ट्रेंड है, एट द मनी पे वन लाख नाइनटीन थाउजेंड है, थोड़ा अगर हम इन द मनी गए तो वन लाख फिफ्टी एट थाउजेंड है, उससे ज्यादा इन द मनी गए तो वन लाख सिक्सटी फोर थाउजेंड है। ऐसा क्यों हो रहा है, यहाँ पे इंक्रीज क्यों हो रहा है प्रॉफिट, इसका अगर आंसर आपको पता है तो मुझे प्लीज कमेंट में लिख के बताइए, ठीक है। सो ओवरऑल सारे का कंबाइन कर दे, यहाँ पे देखेंगे तो फोर लाख फोर्टी वन थाउजेंड बन के आता है। सो वेरी सिंपल स्ट्रैटेजी, इसका लॉजिक भी मैंने आपको समझा दिया है। अगर फिर भी आपको अगर डाउट आ रहा है तो कमेंट में मुझे लिख के बताइए, मैं आपके डाउट को सॉल्व करूंगा, या फिर हमारे email ID support at the rate streak dot tech, S U double P O R T at the rate streak dot tech पे भी आप लिख के बता सकते हैं। मान लीजिए आप इस स्ट्रैटेजी को ट्रेड करना चाहते हैं तो उस केस में आप डिप्लॉय ऑल पे क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पे दो ऑप्शन है, पेपर ट्रेड और लाइव ट्रेड। पेपर ट्रेड में क्या होता है कि वर्चुअल मनी यूज होता है, आपका रियल कैपिटल नहीं यूज होता है। लाइव मार्केट में आप चेक कर पाएंगे अपनी स्ट्रैटेजी का परफॉर्मेंस विदाउट रिस्क। रिस्क कोई भी नहीं है पेपर ट्रेडिंग में बिकॉज रियल कैपिटल इन्वॉल्व ही नहीं हो रहा है, ठीक है। सो बैक टेस्टिंग में क्या हो रहा है, आपने चेक कर लिया पास्ट डेटा में कैसा परफॉर्मेंस है। अगर आप फिर भी एक सेकेंड कॉन्फिडेंस चाहते हैं तो आप पेपर ट्रेडिंग करके चेक कर सकते हैं कि लाइव मार्केट में कैसा परफॉर्मेंस है। उसके बाद आप संतुष्ट हैं तो आप लाइव ट्रेड चेक लाइव ट्रेडिंग पे क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद आपको टर्म्स को एक्सेप्ट करके लाइव ट्रेड पे क्लिक करना होगा। उसके बाद आपकी जो स्ट्रैटेजी है वो लाइव मार्केट में डिप्लॉय हो जाएगी। सो, ये फर्स्ट Strategy Example. एक सेकेंड Strategy Example भी देखेंगे हम, जो कि एक स्प्रेड स्ट्रैटेजी है, इंटरेस्टिंग स्ट्रैटेजी अगेन। सो uh, उस स्ट्रैटेजी को बनाने से पहले एक uh, देख लेते हैं हम ब्रीफली कि uh, कौन सी स्ट्रैटेजी हम बनाने वाले हैं। Put Credit Spread हम बनाने वाले हैं, जिसको Bull Put Spread भी कहा जाता है। सो मार्केट व्यू आपका मॉडरेटली जब बुलिश हो तब इस स्ट्रैटेजी को इंप्लीमेंट किया जाता है। सो इस स्ट्रैटेजी में क्या करते हैं, हम हायर स्ट्राइक को शॉर्ट करते हैं और लोअर स्ट्राइक को जो बाय करते हैं। यहाँ पे एक Example भी दिखाया हुआ है। सपोज अगर मैं 18,000 का स्ट्राइक बाय कर रहा हूं निफ्टी का और 17,800 को लोअर स्ट्राइक को बाय कर रहा हूं, सॉरी, और हायर स्ट्राइक को शॉर्ट कर रहा हूं, तो उस केस में क्या होगा, यहां पे मेरा Bull Put Spread एग्जीक्यूट हो जाएगा। हायर स्ट्राइक को शॉर्ट करना है, लोअर स्ट्राइक को लॉन्ग करना है Bull Put Spread को इंप्लीमेंट करने के लिए। यहां पे बाकी सारे कैलकुलेशंस मेंशन किए गए हैं, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। Break even point, net premium. Net premium क्या होता है? Premium received on higher strike minus premium paid for lower strike, ये आपका नेट प्रीमियम हो जाता है। Break even point, max loss क्या होता है? Spread minus net premium, max profit, net premium received. So ये सारे कैलकुलेशंस आप एक बार देख लेना। लोअर स्ट्राइक जो है हम वो प्रोटेक्शन के लिए बाय करते हैं। सो, कैसे काम करती है स्ट्रैटेजी? बेसिकली अगर इस स्ट्राइक के ऊपर इंडेक्स एक्सपायर होता है, मान लीजिए eighteen thousand one hundred पे एक्सपायर हो रहा है, तो ये दोनों स्ट्राइक्स जो हैं वो वर्थलेस हो जाएंगे, जीरो पे एक्सपायर हो जाएंगे, राइट। ये दोनों strikes out of the money expire हो रहे हैं, ठीक है। उस केस में आपने जो प्रीमियम रिसीव किया है वो आप प्रीमियम पूरा रख सकते हैं, वो आपका प्रॉफिट हो जाएगा। तो इस स्ट्रेटजी में क्या होता है, the option we sell, यानी कि हायर स्ट्राइक को हम शॉर्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो उससे क्या होगा, ये जो higher strike put option strike होता है उसका कॉस्ट ज्यादा होता है as compare to lower strike. तो आप जो प्रीमियम रिसीव कर रहे हैं वो ज्यादा है एज कंपेयर टू जो आपको प्रीमियम पे करना पड़ रहा है, ठीक है। एग्जाम्पल लेके देख लेते हैं एक बार। मान लीजिए कि आपने इसको हंड्रेड रुपीज दिया है इसको बाय करने के, सेल करने के लिए, तो हंड्रेड रुपीज आप रिसीव करेंगे प्रीमियम, ठीक है। और जो लोअर स्ट्राइक है उसको बाय करने के लिए आपने मान लीजिए नाइन्टी रुपीज पे किया हुआ है, तो आपका डिफरेंस जो है टेन रुपीज का, वो आपका नेट प्रीमियम रिसीव्ड हो जाता है क्रेडिट, ठीक है। तो दोनों स्ट्राइक्स अगर वर्थलेस एक्सपायर हो गए, out of the money expire हो गए, तो आप वो प्रीमियम टेन रुपीज रख लेंगे, जो आपका मैक्स प्रॉफिट भी है। The option we buy acts as a protection. ये वाला लोअर जो स्ट्राइक पे हम बाय कर रहे हैं वो प्रोटेक्शन की तरह एक्ट कर रहा, करता है in case of adverse moment against us. तो इस स्ट्रैटेजी को प्रैक्टिकली बनाते हैं streak प्लेटफॉर्म पे। अगेन आप इस स्ट्रैटेजी को देखना चाहते हैं अगर, तो इस स्कैनर को स्कैन कर सकते हैं, या फिर इस क्यूआर कोड को स्कैन कर सकते हैं, या फिर इस लिंक को ओपन कर सकते हैं जो लिंक यहाँ पे मेंशन की गई हुई है। आ, मैं चाहूंगा कि आप streak प्लेटफॉर्म को ओपन करें और स्टेप बाय स्टेप मेरे साथ साथ इस स्ट्रैटेजी को बनाएं। सो आइए streak प्लेटफॉर्म पे चलते हैं और इस स्ट्रैटेजी को भी हम डेवलप कर लेते हैं। बहुत ही सिंपल है, जैसे जैसे हम बनाएंगे वैसे वैसे मैं आपको एक्सप्लेन करता रहूंगा कि कैसे ये स्ट्रैटेजी काम कर रही है। स्ट्रैटेजीज में जाएंगे, अगेन क्लिक करेंगे हम क्रिएट बटन पे, नाम दे देते हैं ठीक है, क्रिएट पे क्लिक करेंगे। One hour time frame, quantity में टेन लॉट्स लूंगा। यहां पे आइए स्ट्राइक्स को ऐड कर लेते हैं। सो ये जो है निफ्टी पे स्ट्रैटेजी हम बनाने वाले हैं। निफ्टी फिफ्टी टाइप करूंगा मैं। कौन से स्ट्राइक्स? सो एक स्ट्राइक हम लेंगे वन Put Option का, और जैसे कि आपने देखा था हायर स्ट्राइक को क्या करना होता है, हायर स्ट्राइक को शॉर्ट करना होता है। तो वन इस स्ट्राइक को हम शॉर्ट करने वाले हैं। वीकली ऑप्शंस करंट वीक एक और ऐड करेंगे, माइनस सेवन लोअर स्ट्राइक लेंगे, वीकली Put Option. इस स्ट्राइक को हम करने वाले हैं शॉर्ट, सॉरी इस स्ट्राइक को हम लॉन्ग करेंगे। जो लोअर स्ट्राइक होता है उसको लॉन्ग किया जाता है, हायर स्ट्राइक को शॉर्ट किया जाता है। शॉर्ट हमने ऑलरेडी ऐड कर दिया है, ये हो गया हमारा लॉन्ग। अप्लाई चेंजेस, डन पे क्लिक करेंगे। एक बार मैं चेक कर लेता हूं, माइनस सेवन को हम लॉन्ग कर रहे हैं और वन को हम शॉर्ट कर रहे हैं। ठीक है, दोनों स्ट्राइक्स यहां पे ऐड हो चुके हैं। फाइनली हम यहां पे अपने कंडीशंस को बनाने के लिए रेडी हैं। सो आइए कंडीशंस को बना लेते हैं। सो, सबसे पहले मैं डालूंगा कैंडल टाइम और यहां पे मैं चूज करूंगा day of the week equal to number one. So मैं जो है ट्रेड लेना चाहता हूं मंडे को, इसीलिए मैंने डिफाइन कर दिया हुआ है डे ऑफ द वीक वन होना चाहिए। वन मतलब मंडे, टू मतलब ट्यूसडे, थ्री मतलब वेनेसडे, फिर फोर फाइव थर्सडे और फ्राइडे के लिए। ठीक है, एक कंडीशन डालेंगे क्लोज हायर देन नंबर जीरो, यानी कि जैसे ही पहला कैंडल क्लोज होता है वन आवर का मंडे को, तब मैं एंटर करना चाहता हूं। ठीक है, तो क्लोज हायर देन जीरो मैंने डाल दिया। उसके साथ साथ एक और कंडीशन हम चेक करना चाहते हैं वीकली कैंडल पे। ठीक है, सो यहां पे मैं डालूंगा मल्टी टाइम फ्रेम फंक्शन। ठीक है, यहां पे मैं वीकली चूज कर लूंगा। अब मुझे जो कंडीशन है वो निफ्टी पे चेक करना है, ना कि ऑप्शंस पे। ठीक है, तो आपको याद है हमने सिंबल फंक्शन यूज किया था पहली स्ट्रैटेजी में, सेम सिंबल फंक्शन यहां पे भी यूज करेंगे। ठीक है, निफ्टी फिफ्टी, यहां पे मैं कहूंगा close price higher than low minus one, यानी कि पिछले वीक का जो लो था उससे ऊपर होना चाहिए अभी का प्राइस, जो भी मेरा मंडे को प्राइस चल रहा है वो। ठीक है, एक और कंडीशन ऐड करने वाले हम, सिंबल विक्स, विक्स जो है होना चाहिए क्लोज, विक्स का जो क्लोज प्राइस होना चाहिए हायर देन नंबर 20, यानी कि मैं कह रहा हूं कि आईवी जो है वो ज्यादा होना चाहिए, ठीक है। सो आईवी अगर हाई होता है तो नेट क्रेडिट स्ट्रैटेजी में आप बेनिफिट मिलता है, बिकॉज आईवी हाई होने के कारण प्रीमियम भी हाई होंगे, तो आपको जो प्रीमियम रिसीव होता है वो भी ज्यादा रिसीव होगा, ठीक है। सो ये कंडीशंस हमने यहाँ पे बना ली है। आई होप आपको एंट्री कंडीशंस समझ आ गई हैं, ठीक है। एग्जिट कंडीशंस बना लेते हैं अब। सो यहाँ पे मैं अगेन स्टॉप लॉस टारगेट नहीं चाहता, तो मैं यहाँ पे एक बड़ा नंबर प्रोवाइड कर दूंगा। यहाँ पे क्लिक कर लेते हैं, कैंडलस्टिक रहने दूंगा, होल्डिंग टाइप सीएनसी कर देंगे बिकॉज हम एक्सपायरी तक होल्ड करना चाहते हैं अपने पोजीशन को, ठीक है। सो विक्स हायर देन 20 हो गया। uh, आपका जो क्लोज है वीकली वो हायर देन होना चाहिए uh, पिछले वीक के लो से। क्लोज मतलब जो अभी प्राइस चल रही है वो प्राइस, ठीक है। डे ऑफ द वीक 1 होना चाहिए। स्ट्राइक्स हमने ऐड कर लिए हैं। फाइनली हम इस स्ट्रैटेजी को रन करने के लिए रेडी हैं, तो मैं क्लिक कर दूंगा सेव एंड बैक टेस्ट पे। हमारा स्ट्रैटेजी रन होने लगा है, परफॉर्मेंस यहाँ पे चेक हो जाएगी स्ट्रैटेजी की, कुछ ही देर में हमें रिजल्ट देखने के लिए मिल जाएगा। तब तक हम आइए अपने एंट्री एग्जिट कंडीशंस को एक्सप्लोर कर लेते हैं। और यहाँ पे मैं आपको बैक टेस्ट पैरामीटर भी दिखा देता हूँ। बेसिकली मान लीजिए कि आपको पिछले साल चेक करना है कि पिछले साल इस स्ट्रैटेजी का कैसा परफॉर्मेंस था, तो यहाँ पे आप चेंज कर सकते हैं डेट्स और पिछले साल देख सकते हैं। मार्च मार्च 2020 से लेकर के हमारे पास पूरा डेटा अवेलेबल है अभी तक का, सारे एक्सपायर्ड कॉन्ट्रैक्ट्स का। ये बेनिफिट है आपको streak प्लेटफॉर्म यूज करने का कि आप मार्च 2020 से लेकर के बैक टेस्ट चला सकते हैं और एक्सपायर्ड कॉन्ट्रैक्ट्स पे भी अपने स्ट्रैटेजी को है बैक टेस्ट करके चेक कर सकते हैं। सो ये यहाँ पे आप ओवरऑल प्रॉफिट यहाँ पे देख पा रहे हैं, सेवन लाख एटी सेवन थाउजेंड का ओवरऑल प्रॉफिट हमें यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है इस स्ट्रैटेजी में। सो, इस प्रकार से आप स्ट्रैटेजी बना सकते हैं और कैसे डिप्लॉय करना है ये मैंने आपको बता दिया था। डिप्लॉय ऑल बटन पे क्लिक करके आप इस स्ट्रैटेजी को डिप्लॉय भी कर सकते हैं। यहाँ पे आप अगर क्लिक करते हैं तो आपको डिटेल में आ, सारे ट्रेड्स यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएंगे कि कब कौन सा ट्रेड आपको आ, लिया गया था और कहाँ कहाँ पे ट्रेडिंग हुई है, डेट एंड टाइम, सारी चीजें यहाँ पे आपको सब कुछ देखने के लिए इजीली मिल जाएगा। सो आई होप ये चीज़ आप समझ चुके हैं। और विन टू लॉस रेशियो भी काफ़ी अच्छा निकल के आ रहा है इस स्ट्रैटेजी में, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, ठीक है।
सो ये थी सेकेंड स्ट्रैटेजी। आप अगर इसको पास डेटा पे चेक करना चाहते हैं डेफिनेटली आप इसे चेंज कीजिए और फिर आप पास डेटा पे भी इस अपने स्ट्रैटेजी को चेक करके देख पाएंगे इजीली। सो स्ट्रैटेजीज तो हमने बना ली, अब हम कुछ Scanner एग्जांपल्स देख लेते हैं। Scanner वन, इस Scanner से हम स्कैन करेंगे Put Option जिनके प्रीमियम हाई हो चुके हैं, ठीक है। तो आइए Streak प्लेटफॉर्म पे चलेंगे वापस, क्लिक करूंगा स्कैनर्स पे, क्रिएट, क्रिएट। सो कहाँ हम स्कैन करना चाहते हैं, लेट्स से मैं बैंक निफ्टी वीकली पे स्कैन करना चाहता हूँ। फाइव मिनट का टाइम फ्रेम ले लेता हूँ, यहाँ पे कंडीशंस बना लेते हैं। ग्रीक करके एक इंडिकेटर है उसे हम लेंगे डेल्टा। इंटरेस्ट रेट मैं फॉर एग्जांपल सिक्स डाल देता हूं। डेल्टा हमारा होना चाहिए लोअर देन नंबर जीरो। तो जैसा आप जानते हैं कि Put Option का डेल्टा जो है वो नेगेटिव होता है, राइट। सो इसीलिए हमने ये डाला है ताकि हमें सिर्फ Put Options मिले रिजल्ट में। अब हम प्रीमियम के लिए डालेंगे कंडीशन क्लोज, जो भी प्राइस है ऑप्शन का वो होना चाहिए हायर देन, किससे हायर देन होना चाहिए, पीरियड मैक्स टेन हाई माइनस वन, ठीक है। टेन थोड़ा ज्यादा बड़ा हो जाएगा तो मैं यहां पे फाइव ले लेता हूं। सो लास्ट फाइव कैंडल्स में जो भी हाईएस्ट प्राइस था उससे ज्यादा होना चाहिए अभी का प्राइस, आ, किसका, ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट का, बैंक निफ्टी वीकली में, ठीक है। लेट्स स्कैन, स्कैन करके देख लेते हैं अगर कोई ऐसा कॉन्ट्रैक्ट हमें मिलता है तो। नहीं देखने के लिए मिल रहा है। आ, एक और डाल लेते हैं, Nifty option current, Nifty option next. So यहाँ पे हमें कोई रिजल्ट देखने के लिए नहीं मिल रहा है। एडिट पे जाएंगे, इसको मैं डिसेबल कर देता हूं। अब आपको स्कैन करके दिखाता हूं। सो आप देख पा रहे हैं डेल्टा लोअर देन जीरो, यहाँ पे हमें okay Nifty option weekly. So सारे Put Options, जो भी Put Options है वो यहाँ पे हमें देखने के लिए मिल गए हैं। डेल्टा लोअर देन जीरो, अगर मैं हायर देन जीरो कर देता हूं, ठीक है, तो उससे क्या होगा, मुझे कॉल ऑप्शंस देखने के लिए मिल जाएंगे। सो, सारे कॉल ऑप्शंस ही देखने के लिए मिलेंगे, ठीक है। सो, इस कंडीशन के कारण हमें कोई रिजल्ट देखने के लिए मिल नहीं रहा है बिकॉज बहुत ज़्यादा प्रीमियम किसी का बढ़ा नहीं है। तो इसको सिंप्लीफाई कर देते हैं। मैं कह देता हूं जो मेरा प्रीमियम है क्लोज होना चाहिए हायर देन close minus one. पिछले कैंडल पे जो भी प्रीमियम था, पिछले कैंडल के क्लोजिंग पे, उससे ज्यादा होना चाहिए अभी का मेरा प्रीमियम। सो स्कैन कर लेते हैं, रिजल्ट्स आ गए। कॉल ऑप्शंस हैं लेकिन हमें पुट चाहिए अगर, तो इसको लोअर देन कर दूंगा मैं, ठीक है, ओके। सो, एक और Scanner बना लेते हैं, एक और Scanner का Example देखेंगे। अगर आप इस Scanner को डायरेक्टली एक्सेस करना चाहते हैं, इस क्यूआर कोड को स्कैन कर सकते हैं या फिर इस लिंक को ओपन कर सकते हैं। Scanner टू, इसमें हम ओपन इंटरेस्ट के साथ स्कैनिंग करेंगे। ओपन इंटरेस्ट किस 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 स्ट्राइक का अचानक बढ़ चुका है, वो स्ट्राइक्स अगर आप ढूंढना चाहते हैं तो उस केस में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अगेन इसी को मैं एडिट करके बना लेता हूं, बाकी सारी चीजें सेम रहेंगी, एक कंडीशन हमें निकाल के बनाना है। सो, यहां पे मैं कह दूंगा ओपन इंटरेस्ट होना चाहिए higher than period max 10 open interest minus one, यानी कि पिछले 10 कैंडल्स में जो भी हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट था उससे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट होना चाहिए अभी, यानी कि बढ़ा हुआ है अचानक से ओपन इंटरेस्ट। सो आइए Scanner को वापस रन करते हैं और स्कैन करके देख लेते हैं कौन से रिजल्ट्स हमें देखने के लिए मिल रहे हैं। सो ये सारे कॉन्ट्रैक्ट्स जो हैं उन पे ओ आई जो है वो इंक्रीज हुआ है, ठीक है। आ, इसी प्रकार से आप दूसरे अगर उन पे देखना चाहते हैं तो दूसरे ऑप्शन पे भी आप देख सकते हैं, निफ्टी के या फिर वीकली, मंथली, अपने हिसाब से आप चूज कर सकते हैं। अब मान लीजिए कि आपको मैनुअली Scanner रन नहीं करना है, आप अलर्ट्स चाहते हैं, तो उस केस में क्या कर सकते हैं, आप यहाँ पे टेक लाइव का ऑप्शन यूज कर सकते हैं। अगर मैं टेक लाइव पे क्लिक करूंगा मुझे अलर्ट फ्रीक्वेंसी पूछेगा। अगर मैंने वन मिनट सिलेक्ट किया तो क्या होगा, एवरी वन मिनट Streak सिस्टम ये Scanner जो है मेरे लिए रन करेगा और मुझे अलर्ट्स मिलेंगे। अगर मैं मोबाइल ऐप डाउनलोड कर लेता हूं Streak का तो सारे अलर्ट्स मुझे मोबाइल पे मिल जाएंगे। अगर मुझे डेस्कटॉप पे चाहिए तो एक वेबसाइट, Streak की वेबसाइट मैं ओपन रखूंगा अपने ब्राउजर में, तो मुझे सारे नोटिफिकेशंस ब्राउजर में देखने के लिए मिल जाएंगे, ठीक है। अगर मैं स्कैनर्स में जाता हूं तो यहां पे आप देख पाएंगे कि डिस्कवर सेक्शन है जिसमें हमने बहुत सारे 150 प्लस रेडीमेड स्कैनर्स बना के रखे हुए हैं आप सभी को एक्सप्लोर करने के लिए। आप उन्हें एक्सप्लोर कर सकते हैं। बहुत सारे पॉसिबिलिटीज है Streak प्लेटफॉर्म पे, double top, double bottom, triangle, rectangle, सब टाइप के पैटर्न्स के स्टॉक्स आप स्कैन कर सकते हैं। Intraday bullish, intraday bearish, crossover, तो आप इनको देख लीजिएगा एक बार। स्ट्रैटेजीज में अगर मैं जाता हूं तो यहाँ पे अगेन डिस्कवर स्ट्रैटेजीज हैं जो कि सैंपल स्ट्रैटेजीज हैं एजुकेशनल पर्पसेस के लिए। हमारे एक्सपर्ट्स ने 150 प्लस स्ट्रैटेजीज यहाँ पे डेवलप की हुई हैं, अलग अलग टाइप की स्ट्रैटेजीज, वो भी आप यहाँ पे एक्सप्लोर कर सकते हैं। So question of the day, what is put credit spread also known as? Put credit spread को और किस नाम से जाना जाता है? अगर आपको आंसर पता है तो प्लीज मुझे कमेंट्स में लिख के बताइए। अगर आपने इस webinar को ध्यान से देखा है तो आपको आंसर जरूर पता होगा।
सो Conclusion पे हम आ चुके हैं। An agreement between a buyer and a seller to sell a specific stock at a specific price up until a specified expiration date is known as a put option. यानी कि Put Option बायर जो है उसके पास राइट होता है सेल करने का एक एक्सपायरेशन डेट तक आ, किसी भी स्टॉक को, ठीक है। Buyer of the put have a bearish view. अगर आपका बेरिश व्यू है मार्केट में तो उस केस में आप पुट बाय करते हैं, अगर आपका बुलिश व्यू है तो उस केस में पुट को सेल किया जाता है। स्प्रेड स्ट्रैटेजीज आप बना सकते हैं इजीली Put Option का इस्तेमाल करके, जिनमें लिमिटेड रिस्क और लिमिटेड रिवॉर्ड होता है। अगर आप स्प्रेड्स पे स्पेसिफिकली webinar देखना चाहते हैं तो वो हमने किया हुआ है रिसेंटली, आप हमारा webinar देख सकते हैं। दो तीन webinar पहले आई थिंक हमने स्प्रेड्स पे स्पेसिफिक webinar बनाया था। In the money stocks, in the money stock options जो हैं वो फिजिकली सेटल्ड होते हैं अगर आपने उसको एक्सपायरी तक होल्ड कर लिया। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये नया सेबी का रूल आया था। सो, अगर आपने स्टॉक ऑप्शन में ट्रेड कर रहे हैं और आपने अपना पोजीशन होल्ड कर लिया है एक्सपायरी तक और इन द मनी है, तो इस केस में फिजिकल डिलीवरी से सेटलमेंट होता है स्टॉक ऑप्शन का, तो इसका जरूर ध्यान रखें आप। इंडेक्स ऑप्शन जो है वो कैश सेटल्ड होते हैं हर केस में। Options can be bought and sold before expiry date to trade the premiums, यानी कि एक्सपायरी डेट तक होल्ड करने की जरूरत नहीं होती है हर आ, हर बार आपको, आप प्रीमियम को ट्रेड कर सकते हैं, ऑप्शंस के प्रीमियम को ट्रेड करने के लिए बाइंग सेलिंग कर सकते हैं एक्सपायरी से पहले। आप इजीली ऑप्शन स्ट्रैटेजीज को बना के Streak प्लेटफॉर्म पर बैक टेस्ट कर सकते हैं पास डेटा पे भी। ऑप्शन स्ट्रैटेजीज एक्सपायर्ड कॉन्ट्रैक्ट्स भी अवेलेबल है हमारे प्लेटफॉर्म पे, तो उन पे भी आप बैक टेस्ट कर सकते हैं। So thank you everyone, it's a pleasure to have all of you with us towards the end of this webinar. Uh, अगर आपके कोई भी और प्रश्न हैं, सुझाव हैं, या फिर आप चाहते हैं कि किन्हीं और टॉपिक्स में मैं webinar बनाऊं तो मुझे प्लीज़ कमेंट्स में बताइए, या फिर इस ईमेल आईडी पे भी लिख के बता सकते हैं। आप हमें इन सोशल मीडिया हैंडल्स पे भी फॉलो कर सकते हैं, और अगर आप फर्स्ट टाइम हमारे प्लेटफॉर्म पे आ रहे हैं तो आपको एक डेमो रिक्वेस्ट का बटन भी मिल जाएगा। यहाँ पे अपना नंबर प्रोवाइड करके एक पर्सनलाइज्ड डेमो भी आप बुक कर सकते हैं। सो, इस webinar को यहीं समाप्त करेंगे। आई होप आपको मज़ा आया webinar में और काफ़ी चीज़ें आपको सीखने के लिए मिली हैं। मिलता हूं आप सभी से next time. Thank you, bye bye, take care.